मोबाइल फोन लग्जरी का पार्ट था, लेकिन आज एक नेसेसिटी बन चुका है। एक समय पर घर पर लगा हुआ विज्ञापन पे पैसा लगाए जा रहे हैं, लगाए जा रहे हैं, लगाए जा रहे हैं। मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं कि क्या आप दूसरों के विज्ञापन देखना पसंद करते हैं? चाहे मुकेश अंबानी हो, चाहे अडानी हो, चाहे बिरला हो, चाहे टाटा हो, तो व्यापार कभी भी कोलैप्स कर सकता है। तो जरूरी क्या है? हाँ जी, एक बात को ध्यान से समझ लो। गुरु चाणक्य ने एक बात कही थी क्या, कि यदि सारा जीवन अनुभव करके सीखने में लगाओगे ना, तो प्यारे एक जीवन कम पड़ जाएगा। सही तरीका क्या है? जो व्यक्ति जिस विषय में विशेषज्ञ है, महारत हासिल कर चुका है, अनुभव कर चुका है, उसके अनुभव का ज्ञान उससे लो, सीखो, समझो और उस अनुभव को अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करो, अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करो, तो सफलता निश्चित होगी। कम समय अवधि में ज्यादा सफलता मिल जाएगी। यही बात व्यापार पर लागू होती है। आज मैं आपको बताने वाला हूं iron law of business. लोहखंड की तरह है कि लोहा जैसे हमेशा टिका रहता है ना, वैसे मजबूत लॉ है ये। अगर आपने इन लॉज को अच्छे से समझ लिया तो आप बिजनेस में कभी भी मात नहीं खाओगे, ये समझना बहुत जरूरी है। तो बात करते हैं five things to know before starting business. अगर आप एक युवा साथी हैं, एक नए बिजनेस का शुभारंभ करने वाले हैं या ऑलरेडी बिजनेस कर रहे हैं और बिजनेस में अपार सफलता हासिल नहीं कर पा रहे किसी भी कारणवश, तो ये पांच लॉ चेक कर लेना कि आप उनको इंप्लीमेंट कर भी रहे हैं या नहीं। सबसे पहले बात करते हैं कि iron law of business का सबसे पहला नियम क्या कहता है, क्रिएट वैल्यू एडिशन। चाहे आप प्रोडक्ट में डील करें या सर्विसेज में, वैल्यू एडिशन क्या करेंगे? और वैल्यू एडिशन का मतलब क्या है कि अतिरिक्त चीज आप क्या देने वाले हैं। जैसे आलू बिकते हैं कितने, बीस रुपए किलो, लेकिन आलू से जब चिप्स बनाए जाते हैं तो वो बिकते हैं एक हजार रुपए किलो। आप चेक कर लीजिएगा, अंकल चिप्स का दस रुपए का जो पैकेट लेके आते हैं ना, उसमें कितने ग्राम चिप्स होते हैं, कितने ग्राम आलू होता है। इसको कहते हैं वैल्यू एडिशन। मान लीजिए संतरा है साठ रुपए दर्जन, लेकिन जब आप जूस बनाकर देते हैं तो एक गिलास जूस मिलता है पचास रुपए का, और एक किलो में लगभग चार ग्लास जूस बन जाते हैं। तो कैलकुलेशन करके देखो कि भाई इसको कहते हैं वैल्यू एडिशन। या आपने लोहा खरीदा लोहे की तोल के भाव, लेकिन उससे बना दिया आपने कोई क्रिएटिव प्रोडक्ट, तो वो प्रोडक्ट बिकेगा तोल के भाव नहीं, कीमत के भाव। इसको कहते हैं वैल्यू एडिशन। फाइन। तो वैल्यू एडिशन आप किस तरह से करते हैं ये समझना बड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें सबसे पहली बात है वैल्यू फॉर मनी। देखिए, किसी भी चीज की कीमत कम या ज्यादा नहीं होती, उस कीमत में जो चीज हमने हासिल की है उसकी यूटिलिटी कम और ज्यादा होती है। जैसे अगर मैं आपसे कहूं पांच लाख की कार, बताओ महंगी या सस्ती? कुछ लोग कहेंगे महंगी, कुछ कहेंगे सस्ती। लेकिन सबसे पहले यह पता करना जरूरी है कि पांच लाख की कौन सी कार। अगर मैं बोलूं पांच लाख रुपए की मर्सिडीज तो बहुत सस्ती है, पांच लाख रुपए की ऑल्टो तो बहुत महंगी है। इसका मतलब जितना पैसा आपने खर्च किया उससे कितनी यूटिलिटी आपको मिल रही है, उसके वैल्यू फॉर मनी कितनी मिल रही है। तो ऐसा प्रोडक्ट या सर्विस बनाएं जहां वैल्यू फॉर मनी हो। जैसे ओला और उबर ने क्या किया, टैक्सी हायरिंग की कॉस्ट इतनी कम कर दी कि व्यक्ति को लगने लगा कि यार टैक्सी हायर कर लेना तो यही ठीक बढ़िया है। मतलब ज़रूरी नहीं है कि मैं अपनी खुद की गाड़ी खरीदूं, मैं कैब का इस्तेमाल करके भी जा सकता हूं और वैल्यू फॉर मनी है। अगर वही किराया पाँच हज़ार रुपये होता एक ट्रिप करने का तो आपको लगता है वैल्यू फॉर मनी नहीं है, लग्जरी है। फाइन, तो वैल्यू फॉर मनी होनी चाहिए। सॉल्यूशन ऑफ प्रॉब्लम, क्या आपका प्रोडक्ट या आपकी सर्विस किसी भी तरह की समस्या का कोई समाधान कर रहा है? यदि हाँ, तो आपका प्रोडक्ट या सर्विस मार्केट में जरूर चलेगी। अब प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या? जैसे बहुत सारे लोग जब कैब का इस्तेमाल करते हैं, वो जब कैब नहीं थी तो उनको टैक्सी हायर करनी पड़ती थी टैक्सी स्टैंड से, या जो कॉमन ट्रांसपोर्ट व्हीकल होते हैं उनका इस्तेमाल करना पड़ता था। तो कहने का मतलब एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आया कि आप जब चाहें आपकी कार आपके घर पर आ जाएगी, तो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हुआ, वैल्यू फॉर मनी दी, जस्टिफाइड प्राइस में वो चीज मिलने लगी तो लोग उसको इस्तेमाल करने लगे। एक बात ध्यान रखिएगा, आज की लग्जरी कल की नेसेसिटी होने वाली है। एक समय पर मोबाइल फोन लग्जरी का पार्ट था, लेकिन आज एक नेसेसिटी बन चुका है। एक समय पर घर पर लगा हुआ इन्वर्टर लग्जरी का पार्ट था, लेकिन आज वो एक नेसेसिटी बन चुका है। पानी पीने के लिए जो आप आर ओ, एक्वागार्ड या इस तरह के प्रोडक्ट यूज करते हैं ना, वो कभी लग्जरी हुआ करता था, लेकिन आज नेसेसिटी बन चुका है। ठीक, वैल्यू एडिशन इन लाइफ, आपने प्रोडक्ट बता दिया, उसकी वैल्यू बता दी, उससे बेनिफिट बता दिया, आपने किसी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया, लेकिन जो प्रोडक्ट आप बना रहे हैं उससे वैल्यू एडिशन इन लाइफ क्या हुआ? लाइफ बहुत कन्वीनियंट हो गई जब आप कैब का इस्तेमाल करने लगे, है ना। तो वैल्यू एडिशन कैसे होगी, प्रॉब्लम सॉल्व कैसे होगी और लाइफ में उसका क्या फायदा होगा। शॉर्टेज इन मार्केट और डिमांड इन मार्केट, कोई एक ऐसी चीज जिसकी मार्केट में कमी हो, उस प्रोडक्ट को समझो और उस पर काम करना शुरू करो। या कोई भी ऐसा प्रोडक्ट या सर्विस जिसकी डिमांड मार्केट में बहुत अधिक है, उस पर आप काम करेंगे तो सफलता जरूर मिलेगी। अगर ये बातें आपके बिजनेस में है तो आपका बिजनेस निश्चित ही भविष्य में बहुत ज्यादा ग्रो होने वाला है। Next iron law of business क्या कहता है? Marketing to attract attention of customers. कुछ भी ऐसा करो कि ग्राहक का ध्यान आपके प्रोडक्ट या आपकी सर्विसेज की तरफ आकर्षित हो। मतलब कह रहे हैं कि अथा समुद्र ही है, आप जो प्रोडक्ट या सर्विस में डील कर रहे हैं वो ऐसे बाजार में है जहां पर बहुत अधिक कंपटीशन है। कुछ तो ऐसा करो कि आपका ग्राहक आपके प्रति अट्रैक्ट हो, आपके प्रति अटेंशन उसकी जाए। जैसे pink cow strategy, unique and interesting. अब पिंक काउ स्ट्रेटेजी क्या है? मान लीजिए दस हजार गायें हैं, वो सारी एक जैसी लगती हैं, लेकिन उनके बीच में गाय गुलाबी कलर की हो तो आप पहचान लेंगे अरे वो पिंक वाली काउ है ना। तो ऐसी स्ट्रेटेजी अपनाओ जिसमें आपके प्रोडक्ट को अलग तरीके से आइडेंटिफाई किया जा सके। Fine, do some creative marketing. अब क्रिएटिव मार्केटिंग क्या होती है? आप देखिए पेट्रोल पंप के बाहर एक वो स्टैचू खड़ा होता है, वो कार्टून टाइप खड़ा होता है और वो ऐसे ऐसे बुला रहा होता है सबको।
मतलब पेट्रोल पंप यहाँ है। बहुत सारे लोग ऐसी क्रिएटिव मार्केटिंग करते हैं जिससे उनका प्रोडक्ट मार्केट में बूस्ट हो जाता है। जैसे वो फायर पान आपने देखा होगा, वो क्या करते हैं, पान में थोड़ा सा कुछ इस तरह का प्रोडक्ट डाला और फायर जलाई और जैसे ही खिलाया तो लोगों ने वीडियो रिकॉर्ड किया और शेयर करना शुरू किया। मतलब अब मार्केटिंग पे पैसा खर्च नहीं हो रहा, लोग ही उस प्रोडक्ट की मार्केटिंग कर रहे हैं। जैसे किसी व्यक्ति ने एक बहुत बड़ी जलेबी बना के अपनी शॉप के बाहर टांग दी, तो क्या हुआ कि वो जलेबी देखकर लोगों के मुंह में पानी आया, अरे वाह जलेबी तो बहुत बढ़िया है यार, चलो यहाँ जलेबी लेते हैं। जैसे हरिद्वार में जाओ तो कौन है, चोटी वाला रेस्टोरेंट, उन्होंने क्या किया हुआ है, अपने रेस्टोरेंट के बाहर एक बंदे को बिठाया है और वो ऐसे खाना लिए खड़ा रहता है, तो लोग खुशबू देखते हैं, खाना देखते हैं तो मुंह में पानी आ जाता है, है ना। तो आपकी क्रिएटिव मार्केटिंग किस तरह से होगी वो आपको देखना है। Targeted customer sense to find customer who can buy. अभी प्रॉब्लम क्या है कि कुछ लोग टारगेटेड कस्टमर को ही नहीं समझ पाते। जैसे मान लीजिए आपने बच्चों के लिए कोई बहुत बढ़िया वीडियो गेम बनाया है, तो वीडियो गेम आप सोच रहे हैं कि उसका टारगेटेड कस्टमर कौन है, बच्चे, बिल्कुल ठीक सोच रहे हैं, लेकिन उस गेम को खरीदने के लिए कन्विंस किसे करना है, पेरेंट्स को। तो इस तरह की एक्टिविटी की जाए कि जहां पर जो उसको खरीद सकता है और जिसके लिए खरीद रहा है दोनों सेटिस्फाइड हों। मतलब कंज्यूमर तो डिमांड करे, लेकिन साथ-साथ जो डिसीजन मेकिंग पावर जिसके हाथ में है वो भी उस प्रोडक्ट को खरीदने के लिए एग्री हो जाए। ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल आपको सेट करना पड़ेगा अपने बिजनेस में, अगर ऐसा प्रोडक्ट है जहां पे यूजर कोई और है और डिसीजन मेकर कोई और है। जैसे हमारे प्रोडक्ट में है, यूजर तो है लेडी, डिसीजन मेकर फाइनेंशियल कौन है, हस्बैंड, क्योंकि हम मॉड्यूलर किचन बनाते हैं। तो दोनों की तरह की मार्केटिंग करनी चाहिए, बजट फ्रेंडली भी, ब्रांड कॉन्शियस भी, हाई क्वालिटी भी और यूजर फ्रेंडली भी, है ना। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो क्या, awareness about product to grab attention. अभी कुछ लोग ना विज्ञापन पे पैसा लगाए जा रहे हैं, लगाए जा रहे हैं, लगाए जा रहे हैं। मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं कि क्या आप दूसरों के विज्ञापन देखना पसंद करते हैं? नहीं। आपको क्या करना है, अपनी एडवर्टीजमेंट ऐसे डिजाइन करनी कि वो एडवर्टीजमेंट लगे ही ना, मतलब प्रोडक्ट या उससे होने वाले बेनिफिट्स के बारे में आपको बताना है, अवेयरनेस आपको फैलानी है। जैसे हमने अवेयरनेस फैलाया कि अगर आप वुड किचन लगाएंगे तो वो टर्माइट लग जाएगा, दीमक लग जाएगा, गल जाएगा, सड़ जाएगा, फूल जाएगा, खराब हो जाएगा, तो आप स्टेनलेस स्टील किचन लगाएं। आप लोगों की उनकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन इस तरह से दें कि उनको ऐसा लगे कि कोई इंफॉर्मेशन मेरे पास आ रही है, और इंफॉर्मेशन शेयरिंग के माध्यम से हमने हमारे बिजनेस की पूरी इंडस्ट्री खड़ी कर दी। नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट बात है हर व्यापार के लिए उसकी सेल। चाहे मुकेश अंबानी हो, चाहे अडानी हो, चाहे बिरला हो, चाहे टाटा हो, हर व्यक्ति की जो कंपनी खड़ी हुई है ना जिस चीज़ पर, वो है सेल। सेल ना होने पर दुनिया के सारे व्यापार हो जाएंगे फेल। इसीलिए सेल है सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण। तो हमें करना क्या है, हमारे प्रोडक्ट या सर्विस की क्वालिटी बहुत हाई होनी चाहिए।
लो और कॉम्पिटिटिव प्राइस होना चाहिए, विद मिनिमल मार्जिन होना चाहिए। ये तीन बातें ध्यान रखिएगा। लो और कॉम्पिटिटिव प्राइस, या तो आपका प्राइस पहले ही बाजार में कम है, या अगर दूसरे प्रतिद्वंदी हैं तो कॉम्पिटिटिव प्राइस आपका होना चाहिए, साथ में मिनिमल मार्जिन आपका होना चाहिए। मारवाड़ी की एक बिजनेस स्ट्रेटेजी क्या है कि वो एक व्यक्ति से ज्यादा पैसे ना कमा के ज्यादा व्यक्तियों से थोड़े थोड़े पैसे कमा के ज्यादा अमीर हो जाता है, मतलब वॉल्यूम पर काम करता है। तो वॉल्यूम पर काम करने के बारे में आपको सोचना है। उसके बाद create loyalty by quality product. अगर आपका प्रोडक्ट हाई क्वालिटी है ना, तो हो सकता है कि प्रारंभिक दौर में आपको व्यापार चलाने में मुश्किल आए, क्योंकि हाई क्वालिटी बनाने के लिए आपको ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है, प्राइस भी थोड़ा ज़्यादा हो जाता है। लेकिन जैसे ही कस्टमर का ट्रस्ट बिल्ड होगा ना, धीरे धीरे over the period of time आपकी कंपनी तेजी से ग्रो करेगी, आपको ज़्यादा रेफरेंसेस मिलेंगे, ज़्यादा ट्रस्टवर्दी ब्रांड कहा जाएगा आपको। जैसे टाटा के प्रोडक्ट को ना हमेशा कहा जाता है कि टाटा का विश्वास है, है ना, टाटा का विश्वास है। Get referrals from your satisfied clients और कस्टमर। लोग गलती क्या करते हैं, अपने ग्राहक को प्रोडक्ट बेचा और भूल गए। अगर आप अपने क्लाइंट को प्रोडक्ट बेच रहे हैं ना, और जो सेटिस्फाइड क्लाइंट है तो उनसे बातचीत जरूर करें और ask for the references. References मांगेंगे तो मिलेगा, कहते हैं ना दरवाजा खटखटाओगे तो खुलेगा। आप किसी के घर गए, आप उसके घर के बाहर जाके खड़े हुए हैं कि यार मुझे इनसे मिलना है, लेकिन आपने ना तो बेल बजाई ना डोर नॉक किया, तो दरवाजा कब खुलेगा? जब उस व्यक्ति को बाहर का कोई काम होगा, वो आकस्मिक रूप में ही बाहर आ गया तो तो मिल गए, नहीं तो इंतजार करो सुबह ऑफिस निकलेगा तब मिलेगा। हो सकता है उस दिन ऑफिस ही ना जाए, संडे की छुट्टी हो तो वो निकलेगा ही नहीं। तो दरवाजा खटखटाओगे तो जरूर खुलेगा यदि अंदर कोई है तो। तो तरीका क्या है, रेफरल मांगो अपने सेटिस्फाइड क्लाइंट से। रेफरल मांगेंगे तो वो रेफरेंसेस देंगे और उनके दिए हुए रेफरेंस आपको एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लगाने पड़ेंगे कन्वर्जन में, क्योंकि सामने वाले व्यक्ति की क्रेडिबिलिटी उसमें जुड़ी हुई है। Next, use the power of damage admission to grow sale. अब ये डैमेज एडमिशन क्या है? बहुत सारी कंपनीज ना इस तरह से विज्ञापन करती हैं कि उनकी गलतियां ही उनकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी बन जाती है कि ये गलती हुई थी, इसका सॉल्यूशन क्या है। बड़ी बड़ी कंपनीज ना, जैसे मैं कार कंपनी की बात करूं, किसी पर्टिकुलर ब्रांड की बात नहीं कर रहा, उन्होंने कोई गाड़ी लॉन्च की और पता चला कि गाड़ी में ये टेक्निकल फॉल्ट है, तो वो डैमेज एडमिशन कर लेती हैं। अपनी सारी जितने भी कार ओनर है सबको बताते हैं आपकी गाड़ी में ये डैमेज, ये फॉल्ट है, आप लेकर आओ, फ्री ऑफ कॉस्ट हम यहाँ से ठीक करके देंगे। तो डैमेज एडमिशन से ट्रस्ट बन जाता है और लोगों को लगता है ये कंपनी बढ़िया है कि अभी तो कंज्यूमर के सामने वो प्रॉब्लम आई भी नहीं है, आने से पहले उसको सॉल्यूशन कर दिया है। तो डैमेज एडमिशन से आपकी सेल्स ग्रो होती है। अगर कोई गलती किसी प्रोडक्ट में हो जाए तो डैमेज को एडमिशन करो, उसको समझो और उसका सॉल्यूशन लेकर आओ, तो आपकी सेल भी ग्रो होगी और रेफरेंसेस भी ग्रो होंगे। वैल्यू डिलीवरी, अभी कुछ लोग ना सिर्फ एक चीज पर फोकस करते हैं, क्लाइंट से डील हो जाए, वैल्यू डिलीवरी की बात ही नहीं करते। पैसा आ जाए फिर तो माल भेज ही देंगे, देर सवेर भेज दो चाहे पर भेज देंगे। लेकिन ध्यान रखिएगा, जैसे ही आप ये इस तरह की गलतियां करते हैं ना, तो आने वाले भविष्य में जो सेल की संभावनाएं हैं वो कम हो जाती हैं, या रेफरेंसेस की संभावना कम हो जाती है, या रेकरिंग रेवेन्यू मॉडल कम हो जाता है, क्योंकि वो व्यक्ति आगे आपको ऑर्डर नहीं देगा, कह रहा है मेरा एक्सपीरियंस अच्छा नहीं था, वो यही बात आपसे बोलेगा। तो क्या करना है, गो बियॉन्ड योर प्रोमिसेस और कमिटमेंट्स। जो भी आपने प्रॉमिस की हैं, कमिटमेंट्स की हैं, उनसे बियॉन्ड जाकर काम करें। हम हमारे क्लाइंट को कभी नहीं कहते कि उनको ये गिफ्ट देंगे हम, अगर हमसे डील करेंगे तो। डील हो जाती है, काम कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद हम जब गिफ्ट देते हैं ना, तो उनको वाव फैक्टर लगता है, अरे वाव यार, कंपनी ने मेरे लिए ये प्रोडक्ट भेजा है, इसके बारे में तो उन्होंने कहा भी नहीं था। तो आप अपनी कमिटमेंट से ऊपर काम करें। Make your customer happy and satisfied. अगर किसी भी तरीके से आपकी तरफ से कोई चूक भी हो जाए ना, तो उसको एडमिट करो और तुरंत अपने कस्टमर को सेटिस्फाइड करो। देखिए ध्यान रखिएगा, कुछ लोग लोग अपने क्लाइंट्स का फोन उठाना बंद कर देते हैं, बात करना बंद कर देते हैं, मेल का रिप्लाई करना बंद कर देते हैं। अगर कम्युनिकेशन चलता रहे ना, तो कई बार क्या होता है कि प्रॉब्लम आसानी से सॉल्व हो जाती है। तो हमेशा अपने कस्टमर से कम्युनिकेशन बनाए रखें, उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व करें। हैप्पी एंड सेटिस्फाइड अगर वो होंगे तो रेफरेंसेज आपको जरूर देंगे। टाइम कमिटमेंट ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जैसे मान लीजिए किसी की 14 फरवरी को शादी है और आप 14 फरवरी तक कार्ड छाप के नहीं दे रहे हैं, तो 14 फरवरी के बाद वो कार्ड उसके लिए यूजलेस हो जाएंगे। और वैसे तो और पहले ही हो जाएंगे क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन भी तो करना है। तो अगर आपकी टाइम कमिटमेंट ठीक नहीं है ना, तो कई बार तो आपका प्रोडक्ट यूजलेस हो जाएगा। जैसे मुझे अपनी वाइफ को एनिवर्सरी पर मान लीजिए कोई गिफ्ट देना था, लेकिन उस कंपनी ने डिलीवरी नहीं दी मुझे, तो मैंने कहा बाहर में जाए, पैसे मेरे वापस कर, अब मुझे देना ही नहीं है, लेना ही नहीं है गिफ्ट। फाइन। क्वालिटी कमिटमेंट, जो क्वालिटी आपने कमिट की है उससे कभी कॉम्प्रोमाइज मत करो। क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज करेंगे तो एक बार तो ग्राहक से डील हो जाएगी, लेकिन भविष्य में आने वाला व्यापार हमेशा घटता जाएगा। और वो व्यक्ति जो कहते हैं ना कि क्लाइंट मेरा मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव की तरह काम कर रहा है, ब्रांड एम्बेसडर की तरह काम कर रहा है, कंपनी के प्रमोशन कर रहा है, वही आपकी नेगेटिव पब्लिसिटी करना शुरू कर देगा। इसीलिए क्वालिटी से कभी भी पीछे ना हटें। वैल्यू फॉर मनी दें अपने क्लाइंट को और आफ्टर सेल सर्विस दें। अगर आप वैल्यू फॉर मनी देंगे, आपके प्रोडक्ट में जितना पैसा एक कस्टमर ने निवेश किया है, खर्च किया है, उससे ज़्यादा अच्छा बेहतर प्रोडक्ट आप दे रहे हैं, तो वो हमेशा खुश रहेगा। और आफ्टर सेल सर्विस, एक बार प्रोडक्ट बेचा और उसको सर्विसेज आप टाइम टू टाइम देते रहेंगे तो वो आपको रेफरेंसेस देता रहेगा। बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि लोग इन बातों को ध्यान में नहीं रखते। कई बार बिजनेसेस में देखा गया है कि ये सारी बातें बहुत अच्छी हैं, आपका प्रोडक्ट अच्छा, आपका वैल्यू फॉर मनी अच्छा, आपकी कमिटमेंट अच्छी, आपकी क्वालिटी अच्छी, टाइमली डिलीवरी आप कर रहे हैं, सपोर्ट सिस्टम बहुत अच्छा, लेकिन उसके बावजूद भी बिजनेस बंद हो जाता है। पता है क्यों? क्योंकि हम iron law के फाइनेंस के बारे में नहीं जानते हैं।
Iron law of business हमें एक फाइनेंस के बारे में भी बात बताता है। मनी इनफ्लो और मनी आउटफ्लो का अगर मैनेजमेंट ठीक नहीं होगा ना तो व्यापार कभी भी कोलैप्स कर सकता है। तो जरूरी क्या है, आपको ये ध्यान रखना है कि पूरे महीने में हमारे पास कितनी मनी इनफ्लो होती है और आउटफ्लो का क्या प्रोसेस है। जब इन दोनों का बैलेंस बनाए रखेंगे ना तो आपको ये पता लग जाएगा कि पूरे साल में कितने महीने ऐसे होते हैं जब सेल कम होती है, कितने महीने ऐसे होते हैं जब खर्चा ज़्यादा होता है, कितने महीने ऐसे होते हैं जिस समय पर रिवेन्यू जीरो हो जाता है लेकिन एक्सपेंडिचर उतना ही खड़ा रहता है। तो आप अपने पास रिजर्व कैपिटल रखेंगे। बिजनेस को चलाने के लिए ना रिजर्व होता है। आप गाड़ी इस्तेमाल करते हैं तो गाड़ी में भी डीजल या पेट्रोल का एक रिजर्व होता है। जैसे ही वहां तक आया था तो आपको पता लगता है कि अब ये 60 किलोमीटर और चलेगी या 100 किलोमीटर और चलेगी। बाइक में भी होता है, स्कूटर में भी होता है, इवन बैटरी में भी होता है। बैटरी ऑपरेटेड जो इक्विपमेंट्स एंड गैजेट्स होते हैं ना, उसमें एक सिंबल होता है कि बैटरी लो का साइन आ जाता है, मतलब 10 मिनट और चलेगा। तो आपको क्या रखना है, मनी का इनफ्लो और आउटफ्लो उसका बैलेंस बना के रखना है। उसके बाद कॉम्पिटेटिव सेलिंग प्राइस आपका होना चाहिए वर्सेस प्रोडक्ट कॉस्ट। आपके जो प्रोडक्ट की वो कॉस्ट है ना और जो प्राइस कॉम्पिटेटिव मार्केट है उसमें प्राइस का जो रेशियो है वो इतना होना चाहिए कि आप प्रॉफिट मार्जिन कमा सकें। बिना प्रॉफिट कमाए अगर बिजनेस करेंगे ना तो ऑपरेटिंग कॉस्ट आपको मार डालेगी। तो इसीलिए अपने प्रोडक्शन की कॉस्ट पर भी ध्यान दें, ऑपरेशनल कॉस्ट को कैसे कम कर सकते हैं इस बात पर भी विशेष ध्यान दें। एक एग्जाम्पल बताता हूं। एक ऑफिस में 50 एसी लगे हुए थे, उनका एसी का बिल पचास हजार रुपये महीने आता था। उदाहरण है, आप कहोगे कि पचास हजार रुपये में पचास एसी चल जाएंगे, इससे बढ़िया बात क्या है, उदाहरण मान लेते हैं। और वो ऑफिस का जो टाइम था सुबह 10 से शाम को 7 बजे था। तो जब एक इंस्पेक्टर ने उसको विजिट किया तो उसने कहा अगर आप एसी 6 बजे बंद कर दें तो भी कूलिंग उतनी रहने वाली है, और 7 बजे जब ऑफिस से जाएंगे तो आपकी कूलिंग जो उस 7 बजे पर चल रही थी वो वेस्ट नहीं होगी। बिलीव मी कि उस ऑफिस का जो खर्चा पचास हजार रुपये बिल का था वो चालीस हजार रुपये रह गया। इसका मतलब आपको ऑपरेशनल कॉस्ट को कैसे घटाना है बिना किसी प्रोडक्ट की क्वालिटी को घटाए आप आसानी से व्यापार को बेहतर कर सकते हैं। ग्रॉस प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट के डिफरेंस को समझना। कई बार क्या होता है, प्रोडक्ट में ग्रॉस प्रॉफिट का मार्जिन है पचास परसेंट, लेकिन ऑपरेटिंग कॉस्ट इतनी बड़ी है कि उसके बाद भी उसको दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट लॉस हो जाता है। क्यों? क्योंकि ग्रॉस प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट के बीच के जो खर्चे हैं ना, वो उन खर्चों को मिनिमल नहीं कर पाता, घटा नहीं पाता, या इतनी सेल नहीं कर पाता कि वो दोनों खर्चे मीटअप कर सके। इसीलिए इनके डिफरेंसेस को समझना भी बहुत जरूरी है। फ्रेंड्स, ये बात रही थी कि अगर बिजनेस में आप सक्सेस हासिल करना चाहते हैं तो फाइव लॉ ऑफ बिजनेस को आपको फॉलो करना है। आप सामने खड़े होकर यदि व्यापार को देखेंगे ना तो आपको उसकी गलतियां दिखाई देंगी, उसमें कमियां दिखाई देंगी, लेकिन व्यापार में घुसे रहेंगे और हमेशा ही सोचते रहेंगे कि नहीं सब कुछ ठीक हो जाएगा, सब कुछ ठीक हो जाएगा, तो इतनी पॉजिटिविटी भी किसी दिन आपको ले डूबेगी। इसीलिए जरूरत है सही गाइडेंस की। अगर आप बिजनेस को लेकर कोई भी गाइडेंस लेना चाहते हैं, कंसल्टिंग करना चाहते हैं, मेंटोरशिप लेना चाहते हैं, तो आप मेरी टीम को अभी कॉन्टैक्ट करें। कोई भी इंफॉर्मेटिव video मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ साथ कमेंट बॉक्स में अपनी प्रॉब्लम लिखकर जरूर बताएं ताकि हम आने वाला video सॉल्यूशन के साथ में आए।
स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।